Hello friends, welcome back to our channel Smart Errors Club और दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं इस चैनल की मादियम से इस वीडियो की मादियम से हम Nifty 50 और Bank Nifty का daily analysis करते हैं यह analysis करने के लिए हम यूज करते हैं technical analysis का और साथ में rate करते हैं option chain को दोस्तों यह analysis करने के साथ में ही next trading session में Nifty 50 और Bank Nifty में जो labels possible होते हैं हम उनके बारे में discuss करते हैं उन्हें note down करते हैं ताकि next जब भी आप Nifty 50 और Bank Nifty में कोई position मड़ा हैं तो इन labels को ध्यान में रखते हैं अपने strategy को design कर सकें साथ में हम discuss करते हैं हमारे internet trades के बारे में and logic behind that trade too दोस्तों हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोजात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए साथ में इस चैनल पर आपको technical analysis और trading techniques related videos भी regularly देखने को मिलते रहते हैं फॉर एक्जामपल अगर आप options के अंदर में trade करते हैं तो option chain को effectively किस तर से read करना चाहिए कौनसे strike के उपर में buyer सेक्टी हो है या कौनसे strike पर काम करने के वैसे आपको maximum benefit हो सकता है इसके अलावा जो technical patterns होते हैं इन्हें किस जंक से trade करना चाहिए options के साथ में mix करके इन सब subject को cover करते हैं वीडियो आपको हमारे playlist में मिल जाएंगे इसके साथ में ही अगर आप daily bank nifty और nifty के अंदर में trade करते हैं उनके labels के लिए आप देख रहे हैं आपको उनके labels चाहिए futures के सो आप हमारा channel join भी कर सकते हैं इस channel के उपर में हम different stock के बारे में discuss करते हैं important information market के बारे में update करते हैं यह सब चीज़े हम अगर आप channel हमारे जोइन करते तो आपको provide करते हैं इसी तरीके से नए नी चीज़ों को सीखते रहने के लिए और अपने आपको update रखने के लिए हम आपसे request करेंगे कि चैनल को subscribe कर लिजे और साथ में bell icon को भी प्रेस कर लिजे ताकि आपको latest updates मिलते रहे हैं फिन शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो जो है nifty 50 bank nifty और हमारे इंट्राडे trades के बारे में फिन शुरूत करेंगे इंडिया विक्स के साथ में कल के वीडियो में हमने बात किया था तो जिस तरह से कल का body बना था candle वहां से हमने एक चोटा सा जो हमने बात किया हुआ था तो nifty 50 और bank nifty ने बढ़िया काम किया आज के दिन में अच्छा लेवल्स हायर लेवल्स पे गए और उसके बाद में वहां से profit booking होता हुआ नजर आया था इसके लिए मैंने मेरे YouTube चैनल में टेलीग्राम चैनल के उपर में मेरा जो morning में view रखा था वो cautious view रखा था क्योंकि हम हम ऐसे लेवल्स के पास में पहुश रहते हैं जहां से profit booking आना possible था और हमें profit booking देखने को मिला भी चार्ट पर उसके वारे में discuss करेंगे बट देखे लिए निफ्टी 50 और bank nifty ने किस तरह से काम किया आज दिन भर के अंदर में तो दो निफ्टी 50 और bank nifty के वारे में बात कर high बनाये 10,847 का and low बनाये 10,676 का लगबग लगबग lower end पे जाते हुए हम जाके close देते हुए हम नजर आ रहे हैं आपे bank nifty 43.35 points only कल के दिन में अगर आपको याद होगा nifty नीचे आके वापस उपर की तरफ गया था bank nifty nickel points अच्छे कासे points गिन किये थे आज के दिन में bank nifty न opening विधी 22,700 पे low बनाये 22,500 का and high बनाये 23,080 का दिन बर में swing कितना हुआ है 580 points का swing bank nifty में हमें देखने को मिला हुआ है कुछ stocks के बारे में बात कर लेता है, lupin मैंने कुछ दिन पहले 2-3 दिन पहले cover किया था, मेरे वीडियो के अंदर में वहाँ पर हमें उत्रा movement होता हुआ नजर आया इस दिन पर में, intraday क्यूमिन्स इंडिया कल के वीडियो में हमने clear card बात किया था, क्यूमिन्स इंडिया के अंदर में movement हो सकता है, क्यूमिन्स इंडिया के अंदर में movement आते हुए नजर आ रहा है, लेकिन इसके नीचे जाने पर shorts बनते हुए नजर आएंगे क्यूमिन्स इंडिया के अंदर में सो टाटा केमिकल के बारे में हमने कल के दिन में कल के वीडियो में हमने इस्पेशली बात किया था टाटा केमिकल आज केमिकल जो कम्पनी जह उनके बारे में था न्यूज भी था सो टाटा केमिकल ब्रेक आउट के नज़िक में काम कर रहा है तो हो सकता है इसमें आने वाले दिनों में breakout देखने को मिले हमें IGL के हमने कल के वीडियो में Tata Chemical, IGL and Method Finance को cover किया हुआ था So Tata Chemical के अंदर में आज के दिन में कोई trade नहीं बना है IGL के बारे में बात करें तो IGL हमने जो target लिया था 407 का target लिया था IGL के अंदर में नीचे की तरफ और IGL ने 407.50 से U-turn लिया हुआ है तो लगबग लगबग यहां पर भी target अचीव हुता हुआ नजर आ हुआ है मुत्वर्ड फिनेंस की बात करें मुत्वर्ड फिनेंस में हमारा target था 10,083 का and exactly 10,083 से ही return लिया है मुत्वर्ड फिनेंस ने so आज out of 3 stock, 2 stocks के अंदर में target अचीव हुए जो कल के वीडियो में हमने discuss किया हुआ था and 1 stock के अंदर में कोई trade बनता हुआ नजर नहीं आया Indesan Bank, आज Indesan Bank मेंने मेरे जो YouTube के जो platinum group के members है उनके सामत में मैंने discuss किया था 557 पर हमने इसको discuss किया था it made high of somewhere close to 577 के आसपास का इसने high भी लगाया intraday के दिन में तो intraday call था call in the sense intraday मैंने ये trade किया था आज के दिन में तो इसमें मैंने profit book किया हुआ है hope जो हमारी YouTube premium member है अगर उन्होंने भी इसके उपर में कुछ अगर नजर रखा होगा तो definitely उन्होंने भी शायद profit book किया होगा इसके अंदर में चले बात कर लेते हैं nifty 50 और bank nifty के बारे में आने वाले दिनों में कैसे काम होता हुआ नजर आ सकता है so nifty 50 के बात करें so हमने देखा कुछ दिन की rally हुई है कल का दिन हमने देखा था कल के दिन कैसे काम हुआ था 7th July को 7th July को market ने almost flat बोलेंगे काम क्या था क्योंकि market ने opening अच्छी की थी उसके बाद में down हुआ फिर recovery करके उसी label के आसास मुझा के closing की आज हमने gap up opening दी नीचे आये वापस से उपर गये लेकिन फिर उसके बाद में हमने continuously यहां से profit booking देखी हुई है lowest labels पर आये एक बाद फिर से recovery करने ही कोशिश हुई लेकिन दो बजे के बाद में profit booking चालो हुआ एक अच्छी बात जो इस लेकिन closing हमारी उसके आसवास में होते हुए नजर आई है important support and resistance of 10,624 के आसवास में देखने को मिल रहा है निफ्टी के उपर में अगर मैं intraday chart के बारे में बात करूँ यानि daily candles के आने में बात करूँ तो कल का दिन जैसे मैं पहले बोल रहा था कि कल का दिन के अंदर में हमने low बनाया और पूरी recovery की थी आज के दिन उन नहीं हो पाया in fact हम जो train line था उस train line को तोड़के अंदर आते हुए नजर आये हुए है यानि जो pattern बना था उस pattern के अंदर आते हुए नजर आये है तो क्या हम extremely bearish हो जाना चाहिए हमें ऐसा कुछ नहीं है निफ्टी के अंदर में अभी भी extremely bearish होने की जरूरत नहीं है कब तक नहीं होना है जब तक निफ्टी 10,600 के नीचे closing ना दे दे अगर 10,600 के नीचे closing देता है निफ्टी तो फिर एक bearish महौल बनता हुआ नजर आएगा लेकिन फिलहाल के टाइम पे अभी ऐसा कुछ bearish mood नजर नहीं आ रहे है तो क्या हो सकता है अगर निफ्टी 10,741 के उपर मिले तो एक बार buying opportunity देखी जा सकती है with this stop loss of 10,700 yes and target उसका हो सकता 10,841 के आसपास में अगर निफ्टी 10,700 के नीचे मिलता है या let's say 10,652 के नीचे मिलता है तो एक बार 10,700 का stop loss लगा के target लगा जा सकता 10,550 का उसके लिए काम किया जा सकता है निफ्टी के अंदर में निफ्टी अगर हम option chain में देखें तो देखते हैं option chain में कैसा suggest कर रहा है मैं निफ्टी 10,705 के हम बात करें 10,705 पे लगबाग हमने closing दी हुई है at the money क्या होगा at the money होगा 10,700 so let's talk about 10,700 then 20,92,000 का open interest and 21,29,000 का open interest put side में देखने को मिल रहा है unwinding clear cut है unwinding देखने को मिल रहा है in fact काफी जो deep OTIM में वहाँ पे भी unwinding देखने को मिल रही है so यह basically जो आपका कल की दिन में expiry है उसके चलते हुए यहाँ पे हमें unwinding देखने को मिल रही है meaningful writing होई है 10,800 पे यानि ऐसा expectation है कि शाद 10,800 के वास में अगर nifty मिलता है तो एक बार उसे sell करके कि दिया जा सकता है 10,800 तक हम पहुचते हुए नजर ना आवें शायद से so 10,800 विल प्ले इंपोर्टेंट रूल उसके आसास में एक बार short position बनाई जा सकती है highest open interest का है highest open interest आपका 38,44,000 का and 35,49,000 भी एक बढ़िया है open interest देखने को नजर आ रहा है जो 10,800 पे है so इसके नीचे 10,800 को तोड़ के अगर हम उसके उपर जाते है तो आपको एक बार यहां से pressure बनता हुआ नजर आएगा और हो सकता है कि हम नीचे की labels दिखाए लेकिन फिलाल के टाइम पे 10,800 बढ़ियां सपोर्ट कर रहा है 8,93,000, 7,86,000 यह अच्छी राइटिंग देखने को में मिल रही है call side के अंदर में so calls writer active होते वे नजर आ रहा है उपर का label जो है 10,800 फिलाल इस week क्या निकल के लिए समझ में आ रहा है highest open interest put side में कहां पे है अभी तक 10,000 पे था यहां पे unwinding होई है unwinding क्यों न हो 1.30 में मिल रहा है कौन risk लेना चाहेगा so 26.27 हो गया अब highest open interest उसके बाद में हमें 2821 के आस्वास में देखने को मिल रही है यानि 10,600 उपर की तरफ आपको label नजर आ रहा है 10,800 से 10,600 के बीच में expiry होने के chances फिलाहल के टाइम पर नजर आ रहे है अगर market नीचे की तरफ जाता है तो एक बार 10,500 पर भी pressure बनता हुआ नजर आ सकता है so चोटा range क्या है चोटा range 10,800 से 10,600 का है and बड़े range के बात करें तो 10,800 से लेके 10,500 या यह 300 पॉइंट के बीच में expiry होने के chances ज्यादा है बैंक निफ्टी के अंदर में माफ करेंगा चले बात करेंगे बैंक निफ्टी के बारे में कल की train line थी हमने आज उसके train line के उपर ही हम थे maximum time पर हमने उसके उपर ही 11.30 तक हम sustain किया है उसके बाद में उस train line को हम cross नहीं कर पाए है और लगबग लोग अगर आप देखेंगे 8 candles बना है 8 candles के बाद में 9th candle में फिर वहां से profit booking देखने को memory है कैस train line की वैसे profit booking भी नहीं है ऐसी बात नहीं है तो profit booking की हुए 23,000 पे हम थे 23,000 कहीं ना कहीं काफे दिन से लोग position बना रहे थे और 23,000 के अपर में profit booking आना था definitely जिन्होंने longs बनाए हुए थे एक दो हपते से वेट कर रहे थे उन्होंने आज के दिन में profit book किया so यहां पे profit booking हमें देखने को मिली हो ही है bearish position अभी भी मैं नहीं मानता हूं bearish कब तक नहीं मानूँगा मैं जब तक market 22,000 23,400 के नीचे या 22,200 के नीचे ना चला चाहे तब तक bearish नहीं माना जाना चाहे है एनिहाओ 22,000 पे बढ़ियां support है ये भी हमें बुलना नहीं चाहिए अगर daily candle पे देखे तो daily candle पे हमें inverted hammer नज़र आ रहा है inverted hammer का ज़्यादा importance तब होता है जब market गिर के market downtrend में हो अब trend में था market फिलाल काफी दिन से आगर देखे हम तो higher high higher low pattern बना रहा था आज भी higher high higher low pattern बना हुआ है लेकिन एक चीस समझ में है कि उपर की label से pressure देखते हुए नज़र आ रहा है कल के दिन में हमने इस label के बारे में discuss किया था 23,080 के आसपास हमने इसके बारे में discuss किया था और वही पर exactly हमें pressure देखने को मिला हुआ है 27,724 के आसपास में opening हुई थी और नीचे की label 22,483 के आसपास में जाते हुए हम नज़र आए कैसे काम हो सकता है अगर अब 23,000 के आसपास में मिलता तो एक बार बेचने की सला होगी सला इंदसेंस हम बेच सकते हैं शॉर्ट पोजिशन बना सकते हैं 23,100 23,150 के आसपास का stop loss रखा जा सकता है टागेट आपका 22,700 का बनता है अगर नीचे मिलता है नीचे कहां पे 22,000 के आसपास में मांग के चले मार्केट कल गिर के खुला और 22,000 के आसपास में मिला तो एक बार यहां से लॉंग पोजिशन बनाई जा सकते हैं for the target of 22,500 एक बार पैंग निफ्टी में 22,000 पे बढ़ियां सपोर्ट है उस चीच को में ध्यान में रखना पड़ेगा option chain क्या suggest कर रहा है closing हुई है 22,584 पे तो 22,600 विल बी at the money let's talk about this at the money 22,600 कल के दिन में expiry है and let's see expiry कहां पे होती है कल के दिन में position जो खड़ी है फिलार 1,19,000 1,9,000 का 22,500 पे अगर देखे तो 3,00,000 का open interest है and 3,51,000 का open interest हमें put side में देखने को मिल रहा है unwinding हुई है in the money में आज मार्केट उपर गया हुआ था डेफिनिटी उस तैंपर unwinding देखने को मिली रहेगी उपर की तरफ OTM में यहां पर भी unwinding देखने को मिली है क्यों ना हो जब प्राइज छे रुपर पांच रुपर चल रहे हो तो definitely unwinding बनता है यहां पर and marketer जब uncertain हो क्योंकि एक important label से हम reverse के अभी so basically अगर हम देखें यहां पर so highest open interest कहां पर वो देखना पड़ेगा 4,69,000 का highest open interest नजर आ रहा है कहां पर 21,000 पर 4,69,000 का and call side में 8,23,500 पर 23,500 पर call side में highest open interest नजर आ रहा है so इतना बड़ा range में तो swing होना possible नहीं है 23,000 पर बढ़िया open interest है एक तरव एक बार 23,000 पर जाएंगे तो फिर से short बनते हुए नजर आ सकते है and नीचे की तरव 22,000 पर बढ़िया support है so हो सकता है कल market आपको 23,000 से लेके 22,000 के बीच में ही काम करता है नजर आए एक 1000 पॉइंट का 1000 पॉइंट का है लेकिन हमने closing भी लगब लगब बीच में ही है उसके आसपास में ही दी हुई है एकदम center में दी हुई है 203 से point move करना bank nifty के लिए बहुत बड़ी बात नहीं है तो either side movement हो सकता है और नीचे की तरव 22,200 पर भी बढ़िया support है एक बार वहां से भी buying opportunity बनते हुए नजर आ सकती है और उपर की तरव 23,800 पर जाते ही प्रेशर आते हुए 22,800 पर जाते ही प्रेशर आते हुए नजर हो सकता है तो यह बात हो कि nifty और bank nifty की कुछ stock जो कल के दिन में था काम करते हुए नजर आ सकता है उनके आरम बात करते है So State Bank of India जो है वो भी थोड़ा सा जिस आपसे काम कर रहा है आज के दिन में था breakout होने की chances थे लेकिन breakout दिखा ने So यहाँ पर कैसे काम कैस रखता है In case अगर pull back हुआ या नहीं वापस उपर की तरफ market जाते हुए नजर आया तो मैं 195 पर entry लूँगा with this stop loss of 192 and 200 plus के target के लिए मैं इसमें काम करूँगा लेकिन अगर fall continue हुआ तो 189 के नीची जाते ही मैं short बनाऊंगा with this stop loss of 192 and target of 184 minus यानी 180 क आसपास में जा सकता है Sbine अगर bank nifty के अंदर में कोई pressure देखने को मिला तो बात कर लेते हैं आज के दिन में अच्छी गिरावट देखने को मिले है बाल कुरेश्ट इंदस्री के अंदर में यह गिरावट और गहरा सकती है क्या हां गहरा सकती है गिरावट यह अगर market 1260 कि इसी भी तरीके से फॉल की बात करो अगर मार्केट अभी 1251 पर है 1260 क्रॉस नहीं कर पाता है तो उसके आसपास में पोजिशन बनाई जा सकती है 1267 के स्टॉप लॉस के साथ में 1237 का टागेट रखोगा पुल बैक रैली कहां पर देख सकते हैं 1280 के उपर ही पुल बैक हो सकता है पोजिशन बनाऊगा 1269 का स्टॉप लॉस लगा के एं 1300 का टागेट के साथ में तो दोस्तों ये बात होगे आज के वीडियो के बारे में आज के वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो में कुछ पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करेगा दोस्तों के साथ में शेयर करेगा अगर वीडियो में कुछ पसंद नहीं आया रहे तो उसे comment box में लिखके mention करेए so that we can improve ourselves आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर है तो बढ़िया बात है अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर नहीं है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल डिस्क्रिप्शन में लिखे होई लिंक से भी जॉइन कर सकते हैं इसके लाब हमारे website www.smarttellisclub.com पर विजिट कर सकते हैं वहाँ पर आपको यह आइकन मिलेगा यहां के थुरू भी आप जॉइन कर सकते हैं ट्विटर पर हमें फॉलो कर सकते हैं इसके लाब हम कुछ online courses offer करते हैं अगर आप online courses जॉइन करना चाहते हैं या इसके बार में information चाहिए अगर आपको तो हमें mail लिखके या तो हमें वाट्सअप करके आप इसके बार में information भी ले सकते हैं गाइस तैंक यू बरी मुच पर वाचिंग इस वीडियो फोप कल का एक्सपार यह आपके रिए बहुत profitable हो और आप बढ़ियां पैसे कमें गुद्न